Hello everyone, it's me sir और आप सभी का ड्रैगन मास्टर के और एक एपिसोड में स्वागत है। तो ये वाले एपिसोड का भी स्टार्ट वहीं से होता है जहाँ पे हम लोगों ने देखा था उनसे उसे ब्लैक कैप लेडी से क्या उठते हैं कि 20 साल पहले मैंने अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा गलती किया था और वो गलती थी तुम्हें बचाना, जो कि मरने के कगार में जा चुकी थी।
था। और
बचाने के बदले तुमने क्या ही किया, तुम्हारे वजह से ना सिर्फ मेरे बहनों का हालत आज ऐसा बन चुका है, उसके ऊपर से मुझे अपने मॉम से भी हाथ धोना पड़ा।
जिस
जिसपे तो वो ब्लैक कैप लेडी हंसता हुआ क्या उठती है कि अरे उनसे बेटी तुम यहाँ पे क्या कहना चाहती हो, तुमने यहाँ पे मेरा जिंदगी बचाया था और इसके बदले क्या मुझे कुत्ता बन के तुम्हारे सामने दुम हिलाना चाहिए था।
कि
पर उनसे तो उसे रुकाता हुआ क्या उठते कि तुमने सही कहा था कि मैंने ही तुम्हें बचा के गलती कर दिया और आज मैं यहाँ पे आया हूँ मेरे उसी गलती को सुधारने के लिए।
था। तो
ब्लैक कैप लेडी तो हंसता हुआ क्या उठते कि बच्ची इतना बड़े चढ़ के बोलना बंद कर दो, वैसे भी तुम्हारा cultivation का लेवल कितना ही हो सकता है, तुम एक किंग लेवल के कल्टीवेटर हो सकते हो, लेकिन तुम ठहरे तो एक मॉर्टल ही ना, और एक मॉर्टल के लिए मेरे इस कौवे से जूझना तो एकदम नामुमकिन है।
हाँ, और
और एक बार बच्ची मैं तुम्हें मार तो लो, उसके बाद तुम्हारे सोल डायनेस्टी को हासिल करके मैं पूरी दुनिया के ऊपर राज करूंगी।
और
और ये सब कुछ देखता हुआ जनरल आके उनसे ये कहता है, महारानी अभी तो हम लोग इन कौवों के आसपास भी नहीं जा सकते हैं, तो चलिए ना जाके बाकी सबसे लड़ लेते हैं और आखिर में आके देखेंगे।
जिस
जिसपे तो इनसे कह उठते हैं कि हाँ तुमने सही कहा, वैसे भी कुछ लो लेवल के सैनिक से मैं यहाँ पे क्या ही कर लूंगी। तभी ना आसमान में तो एक जोरदार बिजली चमक उठता है, जो देखते ही तो वो जनरल क्या उठता है कि अरे महारानी आखिर ये चीज क्या है।
जहाँ
यहाँ पे अच्छे से देखने के बाद तो हम लोग को पता चलता है कि अरे ये तो और कोई नहीं, हम लोग का जाओ मिंगलिंग था, जो तो अभी अपने अजूर कांगलंग ड्रैगन यानी कि ग्रीनी के साथ यहाँ पे आ चुका था। जिसे देखता हुआ बाकी सारे सैनिक क्या उठते हैं कि अरे देखो तो ये बंदा कितना ही पावरफुल है, तब भी तो मैं सोचूं महारानी ने आखिर इस बंदे से ही शादी क्यों किया।
दूसरा
दूसरा तो जाओ बैटलफील्ड में आते ही बाकी सारे कौवों को 440 वोल्ट का झटका देना स्टार्ट कर देता है, खाते ही तो बेचारे इमॉर्टल क्रोज क्रो फ्राई बन के ऊपर वाले के पास ही पहुंच जाते हैं।
जो और
जाओ का ये कारनामा देखने के बाद तो बाकी सारे सैनिक भी जोश से भरता हुआ आगे की तरफ हमला करने के लिए चले जाते हैं और ऊपर अपना काम खत्म कर लेने के बाद जाओ नीचे देखता हुआ क्या उठता है कि अरे आखिरकार यहाँ पे क्या हो रहा है, सैनिक तो आगे की तरफ हमला करने के लिए जा चुके हैं, लेकिन अभी तक उसका बीबी उनसे एक ही जगह पे खड़ा क्यों है।
सब मेरी
मेरी बीबी उनसे तो ऐसी नहीं है, वो तो हमेशा हर एक काम यहाँ पे बारीकी से निभाती है, यानी कि इसका कारण तो सिर्फ एक ही हो सकता है।
यानी
और ये कहने के बाद जाओ तो झटपट करके उनसी के पास आता हुआ कहता है मेरे प्यारे बीबी उनसी मैं आ गया।
कि मेरे
इसी के साथ जाओ तो उसी ब्लैक कैप लेडी की तरफ उंगली दिखाता हुआ कहता है कि बीबी क्या इसी लड़की ने तुम्हें फंसाया थी। जिसपे तो उनसे कहते हैं कि हाँ इसी लड़की ने मुझे डंजन में फंसाया थी और इसी के साथ साथ ये मेरे मॉम के कातिल भी है।
और
उसी ब्लैक कैप लेडी को अच्छे से देखने के बाद जाओ क्या होता है कि तब भी मैं सोचूं इस लड़की को इतना जाना पहचाना सा क्यों लग रहा है। उस दिन डंजन के अंदर मैं अपने होश में नहीं था, पर हाँ मैं एक लड़की को जरूर देखा था जो देखने में इसी ब्लैक कैप लेडी के तरह ही लग रही थी।
रहे अरे दे
देखो तो मैं यहाँ पे क्या ही सब बके जा रहा हूँ, वैसे भी बीवी क्या तुम इस लड़की को मारना चाहती हो। जिसपे तो उनसे कह उठती कि हाँ मैं तो इसे मारना चाहती हूँ, लेकिन इस स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर बहुत सारे पावरफुल पावरफुल बंदे हैं। और इसी के साथ तो इस स्ट्रॉन्ग होल्ड में इसका जरूर भाई भी है जो ना बहुत ही पावरफुल है।
जो
सुनते तो जाओ झटपट करके क्या उठते हैं कि अरे मेरे प्यारे बीबी उनसे बाकी सबके बारे में फिक्र करना छोड़ दो, बाकी सबको तो मैं संभाल लूंगा, तुम चलो इस लड़की को पहले मार लो।
और
जाओ का ये बात सुनते ही उनसे हंसता हुआ क्या उठते हैं कि अरे जाओ देखो तो तुम पहले से कितना ही पावरफुल बन चुके हो, मुझे तो अभी तक वो पहला दिन याद है तब तुम कितने ही कमजोर हुआ करते थे।
पर तो
जाओ तो क्या उठते कि अरे ये तो बहुत पहले का बात है और अभी तो मैं बहुत ही बदल चुका हूँ, भी इस बैटलफील्ड के अंदर भी तुम मेरे बारे में ही सोच रहे हो, क्या तुम्हारे आंखों में मैं इतना ही कमजोर हूँ?
वैसे
जिस पर तो यूं जी झटपट करके जाओ का हाथ थामता हुआ क्या उठते कि ना ऐसा कोई बात नहीं है, पहले तुम कमजोर हुआ करते थे पर अभी तो देखो तुम कितने ही पावरफुल बन चुके हो और अभी तो तुम्हारा बीबी होने पे मुझे फक्र होता है।
और ये
बात सुनते तो जनाब जाओ का कॉन्फिडेंस छठे आसमान में पहुंच जाता है।
ठीक
के साथ जाओ तो हमें मीठी मीठी बात करना स्टार्ट कर देते हैं कि कैसे वो हमेशा यूंजी के साथ ही रहेगा और हाँ इन दोनों का मिलना तो किस्मत का ही खेल था। और ये सब कुछ कहने के बाद जाओ तो अपने मोहन का सवारी करते हुए यूंजी को लेके उसी लड़की के पास आ जाता है।
और जहाँ
पे आते ही तो यूंजी जाओ से कहता है कि अब भी यहीं पे रुक जाते हैं, पहले इस लड़की को खत्म कर ले उसके बाद आगे निकलेंगे।
और
हाँ जाओ तुम यहाँ पे देख के रहना क्योंकि ये जगह पावरफुल हस्तियों से भरा हुआ है।
तब
भी तो यहाँ पे मियाँ बीबी को रुकाता हुआ ब्लैक कैप लेडी क्या उठती है, अरे बेटी यूंजी देखो तो कैसे एक जंगली का हाथ पकड़े घूम रहे हो, तुम दोनों को देख के तो ऐसा लग रहा है कि तुम दोनों का जोड़ी तो आसमान में ही बना हुआ है।
अरे और और
यूंजी तो उल्टा उसे इग्नोर करता हुआ पूछ उठती है कि वेस्टलैंड का ये जो जादू है ये कोई आम सा काला जादू नहीं है, तुम तो देखो तुम इसे कितने आसानी के साथ इस्तेमाल कर रहे हो, इसका मतलब तुम भी कोई आम सा विच तो नहीं हो।
और
जो सुनते तो ब्लैक कैप हंसते हुए कहते हैं कि चलो बच्चे आखिरकार तुम्हारे अंदर दिमाग तो है और अभी तुम्हें यह भी पता चल चुका है कि तुम मेरा सामना तो नहीं कर पाओगे।
लेकिन
लेकिन उनसे तो उसे दोबारा से रुकाता हुआ कह उठते कि किसने कहा कि मैं तुम्हारा सामना नहीं कर पाऊंगी, वैसे भी तुम यहाँ पर डार्क समनर हो, मुझे तो ये भी पता है कि एक डीमन को समन करने के लिए बहुत वक्त जरूरत होता है और इस छोटे से वक्त के अंदर मैं तो तुम्हारा खेला आसानी के साथ ही खत्म कर सकती हूँ।
और
और जैसा कि हर एक कहानी में ही होता है, ये सुनते ही तो विलेन लेडी यहाँ पे जोर जोर से चिल्लाना स्टार्ट कर देती है। पर बच्ची उनसे कहाँ इस लड़की का बात सुन रहे थे, वो तो अभी मजे के साथ अपने तलवार का इस्तेमाल करते हुए सबको वो कमाना स्टार्ट कर देती है। और ये देखने के बाद हर एक विलेन की तरह ही ब्लैक कैप भी क्या उठती है कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है, तुम यहाँ पे इतने पावरफुल कैसे हो सकते हो, लेकिन तुम यहाँ पे जो भी कर लो मैं यहाँ पे और भी यहाँ पे क्रो को समन कर सकती हूँ, लेकिन तुम्हारा ये जो खूबसूरत सा हस्बैंड है तुम इसका क्या करोगे, तुम यहाँ पे मेरे साथ फाइट करोगे या फिर उसे बचाओगे, क्योंकि अभी तो उसका खेला खत्म होने वाला है।
और जिस
इस पर तो उनसे क्या उठते हैं कि तुम्हें उसके बारे में फिक्र करने का कोई जरूरत नहीं है, वैसे भी वो अपना ख्याल खुद रख सकता है।
और
इसी के साथ बैटलफील्ड में और एक नया कैरेक्टर को दिखाया जाता है जो तभी साहब के साथ फाइट करने के लिए आ चुका था, जिसका नाम यहाँ पे बाय स्योंग बताया जाता है और जो एंशिएंट आइसबोर्न सिटी का हीरो भी था। और जिसे देखते ही तो जाओ हंसता हुआ क्या उठता है कि अरे देखो तो यहाँ पे और एक हीरो मेरे हत्थे चढ़ने के लिए आ चुका है।
जिस
जिसपे तो अभी भाई गुस्से के साथ क्या उठते हैं कि वो बाकी सारे फाइटर जैसा नहीं है, वो एक ड्रैगनिक फाइटर है जो यहाँ पे ड्रैगनों का खून और मांस खा के पावरफुल बनता है और आज तो वो यहाँ पे जाओ का ये जो अजूर ड्रैगन है उसे खाने वाला है।
जो
जो सुनते ही तो जाओ क्या उठता है कि चलो आओ आज देख ही लेते हैं कि तुम कितने ही पावरफुल पर तभी तो भाई यहाँ पे ग्रीनी को डिवोर करने के लिए उसके ऊपर एक जोरदार हमला कर देता है।
जो लो। ये
हमला अपने तरफ़ आता हुआ देखने के बाद ग्रीनी भी झटपट करके डिफेंसिव मोड में चला जाता है, पर यह हमला ना कुछ ज़्यादा ही पावरफुल था, जिसके वजह से तो ग्रीनी बच्चों का डिफेंस यहाँ पे चकनाचूर हो जाता है।
था।
और ये देखने के बाद जाओ तो चौंकता हुआ सोचता है ये भाई तो एक इंटरमीडिएट किंग निकला और इस पूरे लिंचुआन में मुझे नहीं लगता है कि इसके जैसा पावरफुल और कोई भी हो सकता है। तो यहाँ पे भाई हंसता हुआ क्या उठता है कि अरे बच्चे, तुम्हारे इस ग्रेनी का पावर तो इतना ज़्यादा नहीं है, मुझे तो अभी ये लगता है कि ये ग्रेनी ना कुछ देर पहले ही किंग बना है।
है।
जाओ के दिमाग में तो अभी अलग ही खिचड़ी पक रहा था, जो तो अभी हमने डेविल लाल से कहता है कि डेविल लाल अभी सब कुछ तुम्हारे ऊपर ही है।
और
इसी के साथ डेविल लाल तो झटपट करके बाइक के ऊपर हमला करना स्टार्ट कर देता है, जो तो यहाँ पे हमला करने के लिए अपने वॉइड और इल्यूजन टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा था और इसी वजह से बेचारे भाई को पता ही नहीं चल रहा था कि उसके ऊपर आखिर किसने हमला कर दिया।
जो तो
अभी दर्द का मारा अंधाधुंध हमला करना स्टार्ट कर देता है।
दूसरे
दूसरे और तो इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए डेविल लाल अपने पॉइजन फॉग को फैलाता हुआ क्या उठता है कि चलो कचरे झटपट करो, अभी झटपट करके मर जाओ। और अभी तो इस धुंध को देखने के बाद भाई भी समझ चुका था कि ये धुंध कुछ तो अलग है, क्योंकि इस धुंध के अंदर पॉइजन भरा हुआ है।
और और
बच्चा भाई यहाँ पे कुछ समझ भी पाता उससे पहले ही तो ग्रीनी भी झटपट करके जाके उसके ऊपर एक जोरदार थंडर से हमला कर देता है।
इस
इस बार का ये जो हमला था ये तो सीधा जाके उसके ऊपर ही लगता है, जो खाने के बाद अभी तो भाई समझ गया था हम लोगों का बच्चा जाओ मिंगली में कोई आम सा इंसान नहीं है, क्योंकि अभी से ही जाओ के पास दो दो किंग लेवल का ड्रैगन जो के साथ जाओ के दोनों किंग लेवल के ड्रैगन को ही दिखाया था, जो तो एक था हम लोग का असुर ड्रैगन ग्रीनी और दूसरा तो हम लोग को पता ही ये वॉइड ड्रैगन यानी कि डेविल।
जो है।
और जिन दोनों को देखने के बाद अभी तो भाई हंसता हुआ क्या उठता है कि बच्चे तुम्हें पता भी नहीं है तुमने यहाँ पे आज मेरा कितना बड़ा मदद कर दिया और आज इन दोनों के यहाँ पे खाने के बाद मेरा पावर तो नेक्स्ट लेवल में पहुँच जाएगा। और हाँ ये तक था, इसी के साथ ये वाला एपिसोड यहीं पर ही खत्म हो जाता है। अगर आप लोगों को ये वाला एपिसोड अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और हाँ सब्सक्राइब जरूर करते हुए जाना देना और एक नए एपिसोड के साथ तब तक के लिए टाटा बाय बाय और हाँ सही होना।
ना।